अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। आज का हमारा जो टॉपिक है that is knee ankle foot orthosis. ठीक है, नोमेनक्लेचर ऑफ orthosis में मैंने आपको पढ़ाया था कि orthosis के अंदर उन्हीं पार्ट्स के नेम इन्वॉल्व होते हैं जिनको वो कवर कर रहा होता है। ठीक है, तो ये वाला जो orthosis है जिसे हम KAFOs भी बोलते हैं, ये कवर करता है हमारे नी को, हमारे एंकल को, हमारे फुट को। ठीक है, knee ankle foot orthosis is an orthosis जो कि हमारे नी, एंकल और फुट को कवर करता है। ठीक है, ये हम तब यूज़ करते हैं जब बहुत ज़्यादा हमारे लिम्ब में डिफॉर्मिटी आ जाए, बहुत जो ज़्यादा है वो पैरालिसिस हो जाए। ठीक है, कि हमें नी तक, नी से नीचे नीचे सारा पार्ट कवर करना पड़े orthosis के अंदर। ठीक है, उसके बाद वो कहता है कि इसके भी पार्ट्स होते हैं। इसके पार्ट्स में जो पहला पार्ट है that is शू। इन सब पार्ट्स के बारे में हमने पहले पढ़ा हुआ है, ठीक है, इसलिए मैं आपको उनके सिर्फ नेम्स बता रही हूँ कि knee ankle foot orthosis के कौन कौन से पार्ट्स होते हैं। ठीक है, सबसे पहले शू है, फिर इसमें फाउंडेशन है, फाउंडेशन के बाद इसके अंदर एंकल कंट्रोल है, then इसके अंदर फुट कंट्रोल है। ठीक है, ये इसके जो हैं वो कंपोनेंट्स होते हैं चार। ठीक है, अब knee ankle foot orthosis का फंक्शन क्या होता है? इसका फंक्शन वही होता है जो मैंने आपको पहले भी बताया कि किसी भी orthosis का क्या फंक्शन होता है कि उसने या तो मोशन को स्टॉप करना है, लिमिट करना है, या उसको असिस्ट करना है। ठीक है, और ती, तीनों प्लेन्स ऑफ मोशन जो हैं सैजिटल, कोरोनल और एक्सियल, तीनों प्लेन्स में ये मोशन को असिस्ट करता है। ठीक है, उसके बाद वो कह रहा है knee ankle foot orthosis के अंदर मैकेनिकल हिंजेस भी यूज़ हो सकते हैं और इलेक्ट्रिकली कंट्रोल्ड हिंजेस भी यूज़ हो सकते हैं। बेसिकली हमारे पास दो तरह के orthosis होते हैं, एक हिंजेस वाले होते हैं और एक रिजिड होते हैं। जो हिंजेस वाले होते हैं ना, ये ये क्या करते हैं, ये फ्री मूवमेंट अलाउ करते हैं। ठीक है, लेकिन जो रिजिड वाले होते हैं ना, वो क्या करते हैं, वो हमारी मोशन को रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं। ठीक है, तो इसके अंदर फ्री मोशन अलाउ करने के लिए मैकेनिकल हिंजेस बेसिकली यूज़ होते हैं फ्री मोशन को अलाउ करने के लिए। ठीक है, तो इसमें मैकेनिकल हिंजेस भी यूज़ हो सकते हैं और इलेक्ट्रिकली कंट्रोल्ड हिंजेस भी यूज़ हो सकते हैं। ठीक है, उसके बाद वो कहता है कि डिफरेंट कंडीशंस हैं जिनके अंदर हम KAFOs use कर सकते हैं। उसमें सबसे पहली जो कंडीशन that is paralysis, मैंने आपको भी बताया। जॉइंट लैक्सिटी, जॉइंट लैक्सिटी क्या होती है कि जॉइंट की हाइपर मोबिलिटी हो गई है, जॉइंट हाइपर मोबाइल हो गया है। ठीक है, arthritis के कंडीशन में यूज़ कर सकते हैं और फ्रैक्चर वगैरह के कंडीशंस के अंदर हम knee ankle foot orthosis use कर सकते हैं।
Knee ankle foot orthosis thigh से लेके फुट तक एक्सटेंड करता है, ठीक है। मींस पेशेंट को थाई से लेके फुट तक ये orthosis पहनाया जाता है और ये लोअर लिम्ब के अंदर जो इंस्टेबिलिटीज़ हैं उनको कंट्रोल करता है, ठीक है। साथ में अलाइनमेंट को मेंटेन करता है और मोशन को कंट्रोल करता है लोअर लिम्ब की, ठीक है। उसके बाद हमारे पास जो आ जाता है कि KAFO जो है वो दो मटेरियल से मिलके बना होता है, एक है मेटल डिज़ाइन और दूसरा हो सकता है प्लास्टिक मेटल डिज़ाइन, ठीक है। वो KAFO जो मेटल डिज़ाइन से मिलके बने होते हैं उनकी क्या करेक्टरिस्टिक्स होती हैं। Metal design consist of metal structure shape to limb, ठीक है। इसके अंदर मेटल डिज़ाइन जो होता है उसके अंदर एक मेटल स्ट्रक्चर होता है जो बिल्कुल लिम्ब के मुताबिक बनाया गया होता है, ठीक है। लिम्ब की शेप के अकॉर्डिंग बिल्कुल उसका डिज़ाइन होता है, ठीक है। और उसको डिफरेंट पॉइंट्स के ऊपर फिक्स किया गया होता है लेदर स्ट्रैप्स के थ्रू, ठीक है। और उन पॉइंट्स के थ्रू क्या होता है उसका पर्सन की बॉडी के साथ कॉन्टैक्ट हो रहा होता है। मीन्स टू से हम उसको स्ट्रैप्स के थ्रू कनेक्ट कर देते हैं पर्सन की बॉडी से, ठीक है, और वहाँ पे वो कॉन्टैक्ट कर रहा होता है। उसके बाद आ जाता है plastic metal design. Plastic metal design जो है सबसे ज़्यादा यूज़ हो रहा है आजकल, ठीक है। मीन्स मेटल डिज़ाइन इतना यूज़ नहीं हो रहा कि ए एफ ओ के अंदर प्लास्टिक मेटल डिज़ाइन बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है, ठीक है। इसमें बेसिकली क्या होता है, plastic device custom moulded to the person's body with metal components in key structural areas only. वो कह रहा है कि इसके अंदर प्लास्टिक की प्लास्टिक डिवाइस होती है बेसिकली, ठीक है, जो पर्सन की बॉडी के अकॉर्डिंग बनाई जाती है, ठीक है। लेकिन इसके अंदर जो स्ट्रक्चरल एरियाज होते हैं ना, मींस मेन एरियाज, वो मेटल के होते हैं और बाकी सारा जो डिवाइस है वो प्लास्टिक की होती है, ठीक है। नेक्स्ट वो कह रहा है कि प्लास्टिक मेटल डिज़ाइन ज़्यादा यूज़ क्यों हो रहा है, उसकी दो रीज़न है। सबसे पहले तो ये वेट में हल्का होता है as compare to metal design, ठीक है। दूसरा ये मोर कॉस्मेटिकली एक्सेप्टेबल होता है, मीन्स ये देखने में ज़्यादा अच्छा और अट्रैक्टिव लगता है, ठीक है। उसके बाद वो कहता है कुछ KAFO के अंदर ड्रॉप लॉक्स भी होते हैं। ड्रॉप लॉक्स क्या काम करते हैं, ड्रॉप लॉक्स हमारे नी को अलाउ करते हैं कि जब हमने फॉर एग्जांपल स्ट्रेट खड़े होना है या वॉकिंग करनी है, ठीक है, तो हमारी नी एक्सटेंशन में चली जाए खुद ब खुद, ठीक है। और जब हमने बैठना है तो हमारे जॉइंट्स अनलॉक हो जाएं, ठीक है। मीन्स के वो अपने आप जो है वो हमारे जॉइंट्स को लॉक भी कर देता है और अनलॉक भी कर देता है अकॉर्डिंग टू सिचुएशन कि हमने बैठना है या खड़े होना है, ठीक है। ड्रॉप लॉक्स जो है वो सीवियर नी इंस्टेबिलिटी के केस में यूज़ होते हैं, ठीक है। उसके बाद वो कहता है कि ये देखा गया है कि जो पोलियो माइलाइटिस के पेशेंट्स थे ना, जिन्होंने कार्बन कंपोजिट, कार्बन के बने हुए KAFOs पहने हैं, ठीक है, वो ज़्यादा बेटर वॉक कर सकते हैं एज़ कंपेयर टू जिन्होंने लेदर, मेटल या प्लास्टिक के KAFOs पहने हैं, ठीक है।
मतलब कार्बन के ज़्यादा अच्छे हैं, उन्होंने ये देखा गया, ठीक है। उसके बाद उन्होंने कहा है कि donning a plastic and metal KAFO is appreciably faster than putting on a metal and leather orthosis. वो कह रहा है कि प्लास्टिक के और जो मेटल के के एफ के ए एफ ओज हैं, ठीक है, उनको डोन करना मीन्स उनको पहनना ज़्यादा आसान है एज़ कंपेयर टू, और वो ज़्यादा जल्दी पहने जाते हैं एज़ कंपेयर टू जो लेदर के बने हुए आर्थोसिस होते हैं, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं एप्लीकेशन की कि हमने किस तरह पहनना है के ए एफ ओस को, ठीक है। सबसे पहले तो जो आर्थोटिस्ट होता है, जो प्रिस्क्राइब करता है, जो दे-, देखता है कि आर्थोसिस पेशेंट के मुताबिक फिट है या नहीं, उसको manufacture करके देता है, रिकमेंडेशंस देता है, उसी ने पेशेंट को इंस्ट्रक्ट करना है, उसको इंस्ट्रक्शंस देनी है कि उसने प्रॉपरली किस तरह के ए एफ ओ को पहनना है, ठीक है। सबसे पहले क्या करना है कि उसने इंस्ट्रक्शंस देनी है पेशेंट को कि उसने एक प्लास्टिक का के एफ ओ किस तरह पहनना है जिसके मेटल अपराइट्स होते हैं, ठीक है। मीन्स अपराइट्स मीन्स कि जो उसकी लेग के पीछे जाते हैं, फॉर एग्जांपल इस तरह करके है तो ये जो होगा ना, ये इसका मेटल का बना होगा, मेटल अपराइट, ठीक है। सबसे पहले तो उसे कहना है कि पेशेंट बैठ जाए, बैठने के बाद वो क्या करे, के एफ, के ए एफ ओ के अंदर अपनी थाई और लेग को प्लेस करे, उसको पोजीशन करे, ठीक है। उसके बाद क्या करे, उसकी जो हील है ना, उसको जो के ए एफ ओ का प्लास्टिक है, ठीक है, उसकी बिल्कुल बैक के ऊपर अपनी हील को रखे। उसके बाद क्या करे, जो वेलक्रो स्ट्रैप्स हैं उनको टाई करे, ठीक है। वेलक्रो स्ट्रैप्स क्या होते हैं, जिस तरह हमारे शूज़ के लेसिस नहीं होते जिनको हम टाई करते हैं, बिल्कुल इसी तरह, अ, लेग के साथ या थाई के साथ <clears throat> जो orthosis है उसको टाई करने के लिए भी स्ट्रैप्स होते हैं जिनको हम वेलक्रो स्ट्रैप्स बोलते हैं, ठीक है। वेलक्रो स्ट्रैप्स के थ्रू लेग और थाई के साथ टाई करे orthosis को, ठीक है। और उसके बाद जो फुट है उसको शू के अंदर इंसर्ट कर दे। ये है तरीका पहनने का, ठीक है, जो कि आर्थोटिस्ट ने गाइड करना है पेशेंट को। उसके बाद हमने ध्यान रखना है वेयरिंग शेड्यूल कि हमने कब कब पहनना है, ठीक है। सबसे पहले तो जब आपका पहला दिन है, बिल्कुल फर्स्ट डे, आपने क्या करना है, आप ब्रेस लेकर आए हैं, उसके बाद आपने उसको सिर्फ एक घंटे के लिए पहनना है, ठीक है। एक घंटे के लिए पहनने के बाद आपने ब्रेस को रिमूव करना है या orthosis को रिमूव करना है, ठीक है। Brace and orthosis are use for same thing, ठीक है, don't be confused. तो पहले दिन आपने एक घंटा पहनना है, उसके बाद ब्रेस को रिमूव करना है। रिमूव करने के बाद आपने अपनी स्किन को चेक करना है कि आपकी स्किन रेड तो नहीं हुई हुई, ठीक है, या उसके ऊपर स्मॉल रेड मार्क्स तो नहीं बने हुए। बेसिकली जब पेशेंट फर्स्ट टाइम पहनता है ना तो उसके नॉर्मली जो है वो रेड मार्क्स बन जाते हैं, ठीक है। लेकिन अगर तो वो red marks twenty two thirty minutes के अंदर चले जाते हैं ब्रेस रिमूव करने के बाद, तो कोई ख़तरे वाली बात नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर 20 से 30 मिनट के अंदर वो रेड मार्क्स नहीं जाते और आपको इसके अलावा कोई स्क्रैचिंग, ब्रूजिंग, नील पड़ गया, ब्लिस्टर के छोटे छोटे छाले बन गए हैं, इस तरह की चीज़ें देखने को मिल रही हैं, तो आपने दोबारा ब्रेस नहीं पहननी। आपने फ़ौरन से अपने आर्थोटिस्ट से अपॉइंटमेंट लेना है और उससे जाके दिखाना है और उससे कंसल्ट करना है, ठीक है। लेकिन अगर आपके ट्वेंटी टू थर्टी मिनट्स के अंदर वो रेड मार्क्स चले गए हैं, ठीक है, और आपकी स्किन बिल्कुल ठीक है, तो फिर आपने क्या करना है, उसके बाद एक घंटे तक वेट करना है, रेस्ट करना है, ठीक है, और उसके बाद दोबारा से ब्रेस को पहनना है एक घंटे के लिए, ठीक है। इस तरह आपने एक एक घंटे का रेस्ट देकर एक एक घंटे के लिए ब्रेस को पहनना है फर्स्ट डे, ठीक है। उसके बाद सेकंड डे आपने क्या करना है, आपने रोज़ का ना एक एक घंटा इंक्रीज़ करते जाना है। अब सेकंड डे आपने दो घंटों के लिए ब्रेस को पहनना है, उसके बाद उसको उतार देना है, फिर दो घंटों के लिए रेस्ट करना है, अपनी स्किन को चेक करना है। अगर आपकी स्किन ओके है, कोई रेड मार्क्स, ब्लिस्टर्स, ब्रूजेज नहीं है, तो दोबारा से दो घंटे के लिए पहन लेना है, ठीक है। लेकिन हर दो घंटे के बाद आपने स्किन को चेक करते रहना है, ठीक है। उसके बाद जब थर्ड डे आएगा, थर्ड डे आपने थ्री आवर्स के लिए पहनना है, थ्री आवर्स के बाद उतार के स्किन को चेक करना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट डे फोर आवर्स पहनना है, फोर आवर्स के बाद चेक करना है। इसी तरह डे बाय डे आपने घंटे इंक्रीज़ करते जाने हैं और साथ साथ स्किन को चेक भी करना है, ठीक है। ये थे हमारे पास वेयरिंग शेड्यूल कि आपने एक एक घंटा इंक्रीज़ करते जाना है रोज़ का पहनने का टाइम, ठीक है, और साथ स्किन को भी चेक करना है। ये था हमारा आज का topic knee ankle foot orthosis.